Hello guys, welcome to COMETE Learning. तो हमारा third chapter life processes in living organism part 2 चालू था, जिसमें काफी हद तक के हम काफी सारी चीजें देख चुके हैं। क्या क्या देख चुके हैं हम अभी तक के भाई? हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देख चुके हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देख चुके हैं। अब उसी के आगे का पार्ट हम आज के क्लास में देखने वाले हैं। आज के क्लास में हम क्या क्या देखेंगे? आज के क्लास में अपन देखेंगे सबसे पहले तो गमीटोजेनेसिस। क्या देखेंगे? गमीटोजेनेसिस। अगर इसी को मैं बोलूं तो इसको Gamete Formation भी लिख सकते हैं अपन। क्या? Gamete Formation. क्या ऐसे गमीट फॉर्म होता है ये हमको देखना है। गमीट कहां पर फॉर्म होता है आपको पता है। मेल गमीट क्या है, फीमेल गमीट क्या है, मेल गमीट कहां से फॉर्म होता है, फीमेल गमीट कहां से फॉर्म होता है। यस, मेल गमीट टेस्टीज में फॉर्म होता है और फीमेल गमीट ओवरी में फॉर्म होता है। मेल गमीट कौन है? मेल गमीट है आपका स्पर्म और फीमेल गमीट है ओवम। Then ये जब फॉर्म हो जाएंगे तो इसके बाद अपने को क्या देखना है? इसके बाद अपने को देखना है भाई सेकंड is Fertilization. क्या देखना है? Fertilization. और थर्ड फिर अपन देख लेंगे डेवलपमेंट। क्या देख लेंगे? डेवलपमेंट। किसका? Embryonic development. Yes, ये सारी चीजें अपने को देखनी है। क्या क्या देखनी है कि पहले तो gametogenesis, gamete formation, fertilization and embryogenesis, यानी कि डेवलपमेंट किसका? एम्ब्रियो का। क्या देखना है अपने को? डेवलपमेंट देखना है। ये ता-, ये सारी चीजें अपन आज के क्लास में देखेंगे। तो सबसे पहले गमीट कैसे फॉर्म होता है, Fertilization कैसे होता है, चलो एक एक करके देखते हैं। तो हमको क्या देखना है भाई, गमीट कैसे फॉर्म होता है, क्योंकि यही जब तक गमीट फॉर्म नहीं होगा तो Fertilization होगा क्या? Fertilization नहीं होगा तो जाइगोट नहीं बनेगा, हमारी कहानी आगे कैसे बनेगी, रिप्रोडक्शन कंप्लीट कैसे होगा। तो अपन देखते हैं Gamete Formation। अपना Gamete Formation में अपने को दो चीजें फॉर्म करनी है, एक स्पर्म, क्या फॉर्म करना है? एक स्पर्म और एक अपने को करना है ओवम। क्या? ओवम। अब अपने को ये देखना है कि कहां फॉर्म होता है भाई ये सारी चीजें। हमको पता है स्पर्म क्या है, मेल गमीट। ये क्या है? ये है मेल गमीट। ये क्या है? मेल गमीट। तो ये क्या है भाई? ये फीमेल गमीट है। ये क्या है? फीमेल गमीट है। जब मेल गमीट और फीमेल गमीट क्या होते हैं, आपस में फ्यूज होते हैं, उसी को तो अपन क्या कहते हैं, Fertilization कहते हैं। सो, क्या होता है स्पर्म क्या है, मेल गमीट है। Then second ये कहां फॉर्म होता है भाई? ये टेस्टीज में फॉर्म होता है। कहां पर? टेस्टीज में। टेस्टीज में कहां?
सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में। अगर आपने पुराना क्लास देखा है तो ऑब्वियसली समझ में आएगा, क्योंकि मैं ये सारी चीजें तो पहले ही बता चुका हूं। ओके, सो टेस्टिस में, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में। देन आपका ओवम कहां फॉर्म होता है? ये होता है ओवरी में। कहां पर फॉर्म होता है? ओवरी में। देन अब ये जो है इनका फॉर्मेशन भाई बाय माइटोसिस और मियोसिस किससे होता है? जो हमारे गमिट, गमिट में कौन सा डिवीजन होता है हमको तो पता है ना, जर्म सेल में, है ना। सो, ये जो है मियोसिस होता है, इनमें क्या होता है? मियोसिस। क्या होता है भाई? मियोसिस। इसमें भी क्या होगा? मियोसिस, क्योंकि हमारे जो ओवम और स्पर्म होते हैं ये कैसे होते हैं? ये होते हैं हैप्लॉइड। कैसे होते हैं? हैप्लॉइड। ये भी कैसे होते हैं? हैप्लॉइड। डिप्लॉइड होते हैं क्या? हैप्लॉइड डिप्लॉइड का मीनिंग पता है आप लोगों को? हैप्लॉइड मतलब half number of chromosome. Sperm में हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं और ओवम में हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, तभी तो हाफ हाफ मिक्स होके क्या बनता है? एक, यानी कि इक्वल अमाउंट ऑफ क्या बनते हैं? क्रोमोसोम, जो कि एक ह्यूमंस में प्रेजेंट होते हैं। सो ओवम और स्पर्म ये सब कुछ देख चुका है हमने। तो देखो क्या होता है, धीरे धीरे स्पर्म जो होता है स्पर्मेटोगोनिया से धीरे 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 क्या बनता है? स्पर्म बनता है। स्पर्मेटोगोनिया किसमें बनता है? फॉर्म होता है स्पर्म में। किसमें? स्पर्म में। वैसे यहां पर भी प्राइमरी oocyte, सेकेंडरी oocyte, फिर जाके आपका मैच्योर oocyte बनता है, यानी कि ओवम बनता है। इस तरीके से आपको एक्चुअल, एक्चुअल कैसे स्पर्म फॉर्मेशन है या ओवम फॉर्मेशन, ये बिल्कुल आपके सिलेबस में नहीं है। आप ट्वेल्थ क्लास में इसको काफी अच्छे से डीप में पढ़ोगे, तो आपके लिए अभी इतना ही समझना काफी है कि स्पर्म और ओवम, स्पर्म कहां फॉर्म होता है भाई? टेस्टिस में। ओवम कहां फॉर्म होता है? ओवरी में। देन ये male gamete, female gamete, obviously दोनों किससे बनते हैं? मियोसिस से बनते हैं। कैसे बनते हैं? मियोसिस डिवीजन से। और दोनों कैसे होते हैं? हैप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम। इनमें क्रोमोसोम नंबर कितने होते हैं? Half number of chromosome present होते हैं। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो अपन इसमें देखेंगे धीरे धीरे करके कि देखो यहां पर क्या बताया है, यहां पर अलग ही बताया कि ये स्पर्मेटोगोनियम, स्पर्मेटोगोनिया फिर डिवाइड होता है, फिर डिवाइड होता है, तब जाके आपका क्या बनता है यहां पर, यहां पर आपका स्पर्म बनता है। वैसे ही ऊगोनियम डिवाइड हो होके डो होके आपका क्या बनता है, एक मैच्योर ओवम बनता है और यहां पर स्पर्म बनता है। क्लियर है यहां तक के? तो ये इस तरीके से बनता है। जब स्पर्म और ओवम बन गया, तब स्पर्म और ओवम बन गया, इधर पे ये स्पर्म बन गया। ओके, थोड़ा सा अच्छे से बना लेते हैं इसको अपन। यस, आपका यहां पर स्पर्म बन गया, देन यहां पर वैसे ओवम बन गया। तो क्या होगा भाई, इनके बीच में क्या होगा? फ्यूजन होगा। क्या होगा इनके बीच में? फ्यूजन होगा और ये आपस में क्या हो जाएंगे? फ्यूज हो जाएंगे और तब जाके ये क्या बन जाएंगे? ये जाइगोट बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे?
जाइगोट बन जाएंगे। और यहां से फिर क्या होता है? डेवलपमेंट शुरू होता है। ये इनका फ्यूजन हमने देखा था, इनका फ्यूजन कहां पर होता है? एम्प्यूला में होता है। कहां पर होता है? एम्प्यूला में। एम्प्यूला क्या है? एम्प्यूला हमारा पार्ट है, ओविडक्ट का पार्ट है। किसका पार्ट है? ओविडक्ट का। हमने देखा था कि ओवरी से ओवम निकल रहा था फिर जा रहा था, कहां पर जा रहा था? ओविडक्ट में। ओविडक्ट में एक मिडल वाला पार्ट देखा था हमने, एम्प्यूला, वहां पर इनका फ्यूजन होता है। और इसी फ्यूजन को अपन क्या कहते हैं? इसी फ्यूजन को ही तो अपन क्या कहते हैं? Fertilization कहते हैं। ओके, क्लियर है। जब Fertilization हो गया मतलब क्या बन गया आपका? जाइगोट बन गया। और जाइगोट बन गया तो ये जाइगोट फिर कहां पर जाता है? ये जाइगोट जाता है आपके यूटेरस में। कहा जाता है? यूटेरस में। और यूटेरस के एंडोमेट्रियल वॉल, एंडोमेट्रियल वॉल पे क्या हो जाता है? अटैच्ड हो जाता है। क्या हो जाता है? अटैच्ड हो जाता है। और इसी अटैचमेंट को अपन क्या कहते हैं? इसी अटैचमेंट को अपन कहते हैं इम्प्लांटेशन। क्या कहते हैं? इम्प्लांटेशन। ओके, देखो फिर से एक छोटी सी पट से डायग्राम बना के मैं दिखाने की कोशिश करता हूं भाई आपको कि ये देखो ऐसा, ये क्या है हमारा यूटेरस, ये क्या है? यूटेरस। ओके, ये समझ लीजिए है एम्प्यूला। क्या है? एम्प्यूला। यहां पर इधर से ओवम आया, यहां से ओवम आया और इधर से, इधर से स्विम करते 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 कौन आया आपका? स्पर्म आया। कौन आया? स्पर्म आया, जो कि इसके साथ क्या हो जाएगा? फर्टिलाइज्ड हो जाएगा। और जैसे ही ये फर्टिलाइज्ड होगा तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा जाइगोट। क्या बन जाएगा? जाइगोट। फिर ये जाइगोट धीरे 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 इधर शिफ्ट होगा और ये जो यहां पर एक लेयर फॉर्म हुई होगी जिसको अपन कहते हैं एंडोमेट्रियल, क्या कहते हैं? एंडोमेट्रियल लेयर या वॉल। इस पे आके ये क्या हो जाएगा भाई? अटैच्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अटैच्ड हो जाएगा, यानी कि इंप्लांट हो जाएगा। फिर वहां पर बीच में ऐसा एक प्लेसेंटा डेवलप होगा। क्या होगा? प्लेसेंटा डेवलप होगा, जो कि उसको क्या देने का काम करता है? न्यूट्रिएंट्स देने का काम करता है। और धीरे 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 आपका जो जाइगोट है डेवलप होता है एम्ब्रियो में, फिर बेबी बन जाता है आफ्टर नाइन मंथ बाद। और पार्चुरेशन यानी कि ये क्या हो जाता है? डिलीवर हो जाता है। ठीक है, काफी सारी चीजें देखी हमने। क्या क्या देखा? सबसे पहले जाइगोट फॉर्मेशन, फिर कैसे जाइगोट फॉर्मेशन हुआ, फिर उसके बाद कैसे Fertilization हुआ, सब कुछ हमने यहां पर देखा अभी। ओके, सो क्या बोला है कि Gamete Formation, स्पर्म, ओवम, ये कहां कहां पर होता है, हमने सारी चीजें देखी। आपका स्पर्म ओवम से फर्टिलाइज होगा, Fertilization होगा, जाइगोट बनेगा, फिर वो किस तरीके से यूटेरस में एंडोमेट्रियम वॉल पे क्या हो जाएगा, इंप्लांट हो जाएगा, फिर वहां पर उसका क्या होगा, डेवलपमेंट होगा। ठीक है, क्लियर है यहां तक के सभी को समझा। अपन आगे और इसका थ्योरी देख लेते हैं कि क्या एक्चुअल होता है, ठीक है। सो क्या बोला है भाई यहां पर कि Gamete Formation क्या होता है। Gamete Formation हमको पता है, बोथ गमिट जैसे कि स्पर्म क्या है ये मेल गमिट और ओवम क्या है फीमेल गमिट। ये कहां मिल, ये कैसे मिलते हैं हमको? मियोसिस से। कैसे मिलते हैं? मियोसिस से। मियोसिस मतलब रिडक्शनल डिवीजन, मतलब क्रोमोसोम नंबर कैसे हो जाते हैं? हाफ हो जाते हैं। Okay, then in case of sperm process of meiotic division is completed before the sperm leave male reproductive tract. देखो क्या बोल रहा है कि जब स्पर्म निकलता है ना, आ, मतलब बॉडी से, मेल बॉडी से, तो वो कंप्लीटली पूरी तरीके से क्या हो जाता है, मैच्योर ही होता है, वो सारी सारी की सारी स्टेज उसमें कंप्लीट होती है। लेकिन जब ओवम निकलता है तो ओवम क्या हो जाता है, वो पूरी तरीके से मैच्योर इन द सेंस कि वो ओवम नहीं बना होता, उसको अभी भी हम ऊसाइट बोलते हैं। जब फर्टिलाइज्ड हो जाता है, फर्टिलाइज्ड होने के बाद में उसका डिवीजन कंप्लीट होता है, तब जाके वो क्या बनता है, ओवम बनता है, ठीक है। जैसे जैसे आप जब ट्वेल्थ में इसका काफी अच्छे से डिस्क्रिप्शन दिया हुआ, अभी सिर्फ आप इतना ही समझो कि ये जो मियोसिस, जो हम मियोटिक बोल रहे हैं, यानी कि मियोसिस की प्रोसेस मेल में कंप्लीट हो जाती है, स्पर्म में मियोसिस पूरा कंप्लीट हो जाता है, लेकिन ओवम में पूरा कंप्लीट नहीं होता। ये कंप्लीट कब होता है? आफ्टर Fertilization, ओके, और ड्यूरिंग Fertilization। तो वही बोला है कि ऊसाइट जो है, इनमें जो मियोटिक का डिवीजन है ये कब कंप्लीट होता है? आफ्टर ओव्यूलेशन, यानी कि ड्यूरिंग Fertilization। ओव्यूलेशन का मतलब ही यह है कि ओवम का रिलीज हो जाना, कहां से? ओवरी से, उसको बोलेंगे अपन ओव्यूलेशन। देन भाई दो से चार मिलियन मैच्योर क्या होते हैं, ऊसाइट्स प्रेजेंट होते हैं कहां पर? ओवरी में। क्या दो से चार मिलियन, देखो कितने हैं, दो से चार मिलियन ओवम प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर पे भाई, किसके अंदर? फीमेल फीटस के अंदर। ये भी कब डिसाइड हो जाता है? ये बेबी के बॉर्न होने से पहले ही क्या हो जाता है, डिसाइड हो जाता है कि कितने इसमें एग प्रेजेंट होंगे। Then mature oocyte release from ovary every month. हर मंथ क्या होता है, एग रिलीज होता है। हर मंथ क्या होता है, एग रिलीज होता है। कहां से? ओवरी से रिलीज होता है। एक मंथ राइट, एक मंथ लेफ्ट, हमने देखा था। अल्टरनेटिवली क्या होते हैं, रिलीज होते हैं up to menopause. Menopause, menopause क्या होता है भाई? मेनोपॉज वो होता है जहां पर पीरियड्स क्या हो जाते हैं, यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या हो जाती है, स्टॉप हो जाती है। जब अपन मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ेंगे तब इसको काफी अच्छे से डीप में और देखेंगे। मेनोपॉज मतलब जब आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप हो जाए उसको कहते हैं मेनोपॉज। और ये कब होती है भाई? 45 ईयर की एज में हो जाता है। 45 टू 50 ईयर के बीच में मेनोपॉज आ जाता है। बिटवीन 13 टू 14 की एज से क्या हो जाता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाता है। और एंड कब होता है? एंड होता है 45 की एज में, 45 टू 50 अप्रोक्सीमेटली बोलते हैं कि जो एक ह्यूमन।
ह्यूमन फीमेल अपने पूरे लाइफ में 400 एग क्या करती है, रिलीज करती है। कितने? 400 एग। ये कैलकुलेशन कैसा है? ये कैलकुलेशन कुछ ऐसा है, अगर अपन कैलकुलेशन करें तो लगभग 32 से लेके 35 ईयर तक के क्या होता है भाई, 32 से लेके 35 ईयर तक के मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है। चलो इसका एक कैलकुलेशन कर ही लेते हैं। क्या बोल रहा हूं मैं, हमने बोला कि 45, ओके, 45 से लेके 50 के बीच में मेनोपॉज हो जाता है, लेकिन स्टार्ट कब होता है, ये इसको बोलेंगे अपन मेनोपॉज, मतलब यहां पर क्या हो गया भाई, मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टॉप हो गई। लेकिन स्टार्ट कब होती है, स्टार्ट होती है 12 से 13 ईयर के बीच में। किसी किसी को 15 17 वेरी करता है। इसको अपन कहते हैं मेनार्चे। क्या कहते हैं? मेनार्चे। जिस पर स्टार्ट, जब स्टार्ट होता है उसको मेनार्चे और जब स्टॉप होता है उसको कहते हैं मेनोपॉज। तो इन दोनों के बीच के अगर डिस्टेंस भी निकाले रफली, तो मैं 32 निकाल रहा हूं, ठीक है, 32 और 32 ईयर बचता है, और हर एक साल में 1 ईयर में क्या होता है, 13 एग रिलीज होता है। 13 एग क्या होते हैं, रिलीज होते हैं। ये कैसा कैलकुलेशन है भाई, एक ईयर में 13 एग कैसे रिलीज होंगे? क्योंकि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो 28 डेज की होती है। जैसे भाई मोबाइल का रिचार्ज, रिचार्ज वाली कंपनी क्या कर रही है, ये भी जो रिचार्ज है 28 डेज का रख के हमारे साल में जो 12 मंथ होते हैं वो उसको 13 मंथ कर दिया। वैसे ही ये मेंस्ट्रुअल साइकिल में भी ऐसे ही होता है कि 28 डेज की साइकिल होती है, तो ऐसे 365 दिन में कितनी साइकिल्स हो जाती है भाई, 13 साइकिल होती है, और हर साइकिल में कितने 13, अ, मतलब हर ईयर 13 एग रिलीज होते हैं, तो 32 ईयर तक के 13 एग रिलीज होंगे। तो अप्रोक्सीमेटली करके देखते हैं कितना आता है। मुझे तो ऐसा ही कैलकुलेशन आता है क्योंकि भाई मैं तो बंदा हूं बायो वाला, ठीक है। तो 6 9 11, ये देखो 416, 416 एंड मैंने भी अप्रोक्सीमेटली कितना बताया आपको, 400। तो अप्रोक्सीमेटली 400 एग रिलीज होते हैं। देन इसको अपन और अच्छे से उसमें भी देखेंगे जब अपन मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में पढ़ेंगे। यस, व्हाट इज फर्टिलाइजेशन भाई? फर्टिलाइजेशन तो अभी देख के आया अपन ने, जो हमारा स्पर्म, स्पर्म और ओवम यूनाइट हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे, तब क्या बनेगा आपका, तब बनेगा आपका जाइगोट। उसी को अपन कहते हैं फर्टिलाइजेशन। ये है आपका ओवम और ये है आपका स्पर्म। ये क्या बन गया अब, zygote. So the formation of zygote by union of sperm and ovum is called as fertilization. Fertilization समझना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है, ज्यादा लोगों को समझ में आ जाता है। लेकिन अब ये फर्टिलाइजेशन हमारे बॉडी के अंदर हो रहा है, बॉडी के अंदर हो रहा है, फीमेल बॉडी के अंदर होता है फर्टिलाइजेशन। इसीलिए इस टाइप के फर्टिलाइजेशन को, जब फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर हो तो हम उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। क्या कहते हैं? Internal fertilization. देखो बहुत इजी इजी चीजें है, बस आपको समझना है, एक बार समझ गया ना तो कोई तकलीफ ही नहीं होती है फिर। So semen is ejaculated in vagina during copulation. Sexual intercourse के टाइम पे जो सीमेन है वो इंट्रोड्यूस करा दिया जाता है वजाइना में फीमेल के, देन वो क्या होता है भाई, पास होता है, पूरा पूरा ट्रैक पास करता है। कौन सा? वजाइना से यूटेरस और फिर जाता है ओविडक्ट तक के। Sperm in the number of millions, millions start their journey by the routes of vagina, uterus and ovum. Millions of sperm, millions of sperm entry लेते हैं, लेकिन फ्यूज कितना होता है? सिर्फ एक ही फ्यूज होता है, फर्टिलाइज्ड होता है। One of those few million sperm fertilize the only ovum present in the oviduct. Oviduct में जो ओवम प्रेजेंट है उससे सिर्फ एक ही, देखो मैं क्या बोल रहा हूं, मिलियंस ऑफ स्पर्म ने एंट्री लिया, लेकिन उसमें से फर्टिलाइज्ड ओवम के साथ सिर्फ एक ही होगा। जब वो फर्टिलाइज्ड होता है उसी को अपन कहते हैं फर्टिलाइजेशन। और फर्टिलाइजेशन का रिजल्ट क्या मिलता है हमको? हमको मिलता है जायगोट। क्या मिलता है? जायगोट। अब ये जायगोट धीरे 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 क्या होगा? डेवलप्ड होगा। कहां पर? यूटेरस में, वुम में। इसी को क्या कहते हैं अपन? इसी को कहते हैं डेवलपमेंट एंड बर्थ। जब वो भाई पार्चुरेट हो जाए, बाहर आ जाए, डिलीवर हो जाए, उसको कहेंगे अपन बर्थ। तो क्या बोल रहा है कि जो जायगोट है, जो फॉर्मेशन हुआ है, कब फॉर्म्ड हुआ है भाई? फर्टिलाइजेशन के बाद undergo repeated mitotic division and embryo is form. अब जो जाइगोट है वो मियोटिक डिवीजन करेगा, कंटिन्यूअसली डिवाइड होते रहेगा, डिवाइड होते रहेगा, डिवाइड होते रहेगा, और वो क्या बनाएगा फिर? वो बनाएगा एम्ब्रियो। क्या बनाएगा? Embryo. It is pushed toward uterus. धीरे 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 यूटेरस के तरफ शिफ्ट होते जाता है। और यूटेरस के मैंने बताया था एंडोमेट्रियम वॉल में क्या हो जाता है? इंप्लांट। सो जब ये यूटेरस में पहुंच जाता है तो क्या हो जाता है भाई? Implanted and further development occur after implantation. Implantation के बाद इसका जो धीरे धीरे डेवलपमेंट क्या होगा अब स्टार्ट होगा। अपने अपने सेल डिवाइड होके अपने अपने ऑर्गन बनाते जाएंगे। कहां पर? यूटेरस में। ऑर्गन कॉल्ड प्लेसेंटा। देखो प्लेसेंटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी की मदद से सारा सप्लाई होता है फूड मटेरियल का। कब? During the growth of uterus. जब यूटेरस में जो ग्रोथ होती है तो भाई न्यूट्रिएंट्स कैसे आना जाना करेगा, कैसे उसको सारा फूड मटेरियल मिलेगा, वो मिलेगा थ्रू प्लेसेंटा, थ्रू प्लेसेंटा। और embryonic development is completed approximately within nine month. नौ महीने में पूरा का पूरा जो है बेबी क्या हो जाता है, रेडी हो जाता है आफ्टर द फर्टिलाइजेशन। ऐसे तीन ट्राइमेस्टर्स होते हैं, धीरे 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 करके आपका बेबी क्या होते जाता है, डेवलप्ड होते जाता है। क्लियर है? तो हमने क्या क्या देखा आज के क्लास में, ये एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Gamete Formation, भाई रिवीजन बहुत जरूरी है, रिवीजन बहुत जरूरी है। अगर किसी को कोई डाउट हो, ना समझ में आए, रिपीट करना हो तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, मैं और इजी वे से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बहुत ईजी है, ज्यादा इसमें कुछ ऐसा डरने वाली बात नहीं है। ओके, सो Gamete Formation में क्या Gamete Formation हुआ था? सिंपल सा, मेल इधर लेते हैं अपन मेल और इधर लेते हैं फीमेल। देखो ये जो मैं बता रहा हूं ना, इसी से रिलेटेड अभी कुछ और बताने वाला हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए समझना। मेल और फीमेल, मेल क्या बोला मैंने, मेल में क्या बनता है? स्पर्म। क्या बनता है? Sperm as a gamete. Female में क्या बनता है? ओवम। क्या बनता है? ओवम एज अ गमीट। अब ये स्पर्म और ओवम क्या होते हैं? फर्टिलाइज्ड होते हैं। क्या होते हैं? फर्टिलाइज्ड, यानी कि इसी को अपन क्या कहते हैं, जब फर्टिलाइज्ड होते हैं तो इसी को कहते हैं अपन Fertilization. जब Fertilization होता है तो क्या होता है भाई? जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। क्या होता है? जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। अब जाइगोट का जब फॉर्मेशन हो गया तो जाइगोट के फॉर्मेशन के बाद क्या होता है, ये माइटोटिकली क्या करता है? डिवाइड करता है और क्या बनता है? ये बनता है एम्ब्रियो। और क्या बनता है? एम्ब्रियो। और फिर इसको सारा न्यूट्रिएंट्स, सारा न्यूट्रिएंट्स कहां से मिलता है? Through placenta. प्लेसेंटा से न्यूट्रिएंट्स लेके या बोलो फूड मटेरियल लेकर के ये क्या बन जाता है, का पूरा का पूरा एक बेबी डेवलप हो जाता है। क्लियर है यहां तक के सभी को? अब देखो ये जो बेबी है, मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि ये बेबी तो आ गया, ठीक है, ये जो बेबी है मुझे बताओ ये मेल होगा या फीमेल? क्या होगा? मेल होगा या फीमेल होगा? ठीक है, मेल होगा या फीमेल होगी? यस, मेल होगा या फीमेल होगी। ये कैसे क्या होता है ये कहानी, ये अभी मैं बताता हूं आपको। चलिए कैसा सब कुछ चलता है। देखो अब ये मेल होगा या फीमेल होगा, इसको और ऊपर ले लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। मैं यहां पर आपको बता रहा हूं, ये एक मेल पेरेंट है और ये एक फीमेल पेरेंट है। ये क्या है? फीमेल पेरेंट है। तो हमको पता है कि मेल और फीमेल इनका क्या क्रोमोसोम नंबर, कितने क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं? मेल में प्रेजेंट होते हैं 46, कितने? 46, और फीमेल में कितने होते हैं? 46, है ना, जिसको 23 पेयर, 23 पेयर कहते हैं हम। इसमें हमको पता है कि जो 22 पेयर, 22 पेयर क्या होते हैं? ऑटोसोम होते हैं। क्या होते हैं? ऑटोसोम होते हैं। और वन पेयर क्या होते हैं? वन पेयर होते हैं सेक्स क्रोमोसोम। क्या होते हैं? सेक्स क्रोमोसोम। ठीक है, ये पेयर में लिखा है, यानी कि इसको 44 लिख सकता हूं और इसको मैं 2 लिख सकता हूं, हो गए 46। वैसे ही यहां पर भी क्या होते हैं? 22 ऑटोसोम्स होते हैं और वन पेयर क्या होते हैं? वन पेयर होते हैं सेक्स क्रोमोसोम। ठीक है, ये शायद आपने पढ़ा होगा, आता होगा आपको, फिर भी एक बार अच्छे से देख लेते हैं क्योंकि कंफ्यूजन रह जाता है कि कौन सा क्रोमोसोम कहां पर जा रहा है, कैसे क्या हो रहा है, ये कैसे कहानी हो गई। ठीक है, ये हो गया 44। अब हमको पता है कि ये जो सेक्स क्रोमोसोम है ये डिसाइड करता है कि जेंडर क्या होने वाला है, यानी कि जो भी बच्चा होने वाला है उसका जेंडर क्या होने वाला है। तो हमको यह भी पता है कि मेल का जो सेक्स क्रोमोसोम होता है, एक होता है एक्स, एक होता है वाई। क्या होता है? एक होता है एक्स, एक होता है वाई। और फीमेल में क्या होता है? फीमेल में होते हैं दोनों एक्स एक्स, दोनों क्या होते हैं? एक्स एक्स होते हैं। तो मुझे ये बताओ कि सेक्स डिटर्मिनेशन किसके ऊपर डिपेंड होता है, मेल या फीमेल? मेल या फीमेल, किसके ऊपर सेक्स डिटर्मिनेशन डिपेंड होता है? सेक्स डिटर्मिनेशन डिपेंड होता है मेल के ऊपर, क्योंकि यहां पर हेटेरोजाइगस वाली कंडीशन है, क्योंकि इसके पास जो दोनों क्रोमोसोम है वो कैसे है, अलग अलग है, और इसके पास दोनों सेम प्रेजेंट है। ठीक है, अब हमको पता है कि जब ये एक्स से एक्स क्या होगा भाई, फर्टिलाइज्ड होगा, तो यहां पर क्या बनेगा, ऑब्वियसली गर्ल। जब इस एक्स से ये एक्स बनेगी तो ये भी क्या मिलेगी, गर्ल। अब इस वाई से ये जब एक्स होगा तो अब हमको क्या मिलेगा, तब मिलेगा हमको मेल। क्या मिलेगा? और इस वाई से इस वाई पे तब जाके हमको क्या मिलेगा, मेल। मतलब यहां पर 50-50 कंडीशन है, 50-50% चांसेस है मेल और फीमेल होने के, है क्या नहीं 50-50% चांस? देखो ये तो आपको पता है, लेकिन यहां पर नया क्या है, नया क्या है भाई? हमको पता है कि जो इसमें डिवीजन होता है वो होता है किससे होता है, वो वो होता है मियोसिस से। कैसे होता है? मियोसिस से। मियोसिस से जब ये डिवीजन होता है तो क्रोमोसोम नंबर क्या हो जाते हैं, क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? हाफ। मतलब अगर ये एक अगर मेल के तरफ से स्पर्म है तो इसमें कितने क्रोमोसोम हैं, 23, और इधर मेल फीमेल के तरफ से जो जाइगोट है उसमें 23। तो ये 23, ये 23 में क्या होता है, ये 23 में से 44 जो आपके ऑटोसोम्स है उसके भी क्या आ जाएंगे, हाफ, यानी कि 22 ऑटोसोम होते हैं और वन सिर्फ एक और एक सेक्स क्रोमोसोम हो सकता है, आइदर वो एक्स होगा या वाई होगा। वैसे ही फीमेल में क्या होता है, 22 ऑटोसोम्स होते हैं और वन ऑब्वियसली वहां पर तो एक्स ही होने वाला है। सो यहां पे 23 स्पर्म में होगा, 23 यहां पर ओवम में होगा, दोनों फर्टिलाइज्ड होते हैं, तब जाके हमको जो हमारा बेबी मिलता है उसमें क्रोमोसोम कितने होते हैं, उसमें क्रोमोसोम होते हैं 46, 46, 46, 46। ठीक है, और हमको ये पता है कि 46 क्रोमोसोम होते हैं, 50-50% चांस होते हैं बॉय और गर्ल दोनों होने के। ठीक है, यहां तक के क्लियर। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। यहां पर हम इसको खत्म करते हैं क्योंकि मैंने सारा जितना इजी हो सकता था उतनी मैंने कोशिश की है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है तो वो भी अपन क्लियर कर लेंगे, आप कमेंट सेक्शन में हमको पूछ सकते हैं। देन हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। नेक्स्ट हमारा क्या बचा है, मेंस्ट्रुअल साइकिल। मेंस्ट्रुअल साइकिल काफी अच्छे से हम पढ़ने वाले हैं, वो भी आपको क्या हो जाएगा, एकदम कंफर्म हो जाएगा कि भाई कैसे ये सारी चीजें वर्क कर रही है। ठीक है, तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।